तो welcome to all my dear student, मैं मुकेश सर आप सभी का स्वागत करते हैं स्टूडेंट आज की इस क्लास में। स्टूडेंट अगर आप सभी SSC GD 2024 exam की तैयारी कर रहे तो यकीन मानिएगा स्टूडेंट आज के क्लास आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि स्टूडेंट मैं इस वीडियो में आप सभी के लिए काफ़ी most important question and selected प्रश्न लेकर आया हूं। जैसा कि आप लोग देख पा रहे स्टूडेंट यहाँ पर कि SSC GD के लिए ये क्लास रामबाण की तरह काम आने वाला है, जिसमें कि हम लोग कवर करेंगे जीके के पेपर यानी कि जीके से बनने वाले सारे प्रश्नों को। यहाँ पर देखिए पेपर कब पूछा गया, यानी कि ये जो प्रश्न है आप सभी की प्रीवियस क्वेश्चन से लिया गया, जो कि बात करें एग्जैक्ट टाइम का तो 1 तारीख 12वां महीना 2021 के तृतीय पाली के वो सारे प्रश्नों का संग्रह यहाँ पर लिया गया है, जो कि आप सभी के प्रीवियस क्वेश्चन में पूछा गया था। एंड आने वाले एग्जाम में भी आप सभी के ऐसा ही हूबहू प्रश्न इसी टॉपिक से देखने को मिलेगा। एंड यहाँ पर देखिए दोस्तों, कई लोग सोच रहे हैं कि यार प्रीवियस क्वेश्चन करने का बेनिफिट क्या होगा, तो मैं आप सबको बता दे रहा हूँ कि प्रीवियस क्वेश्चन करने का अगर बेनिफिट की बात करें कि क्या फायदा होता है, तो आप सभी को एक आइडिया से लग पाता है प्रीवियस क्वेश्चन करने का कि कैसे कैसे प्रश्न पिछले एग्जाम में पूछे गए हैं, ताकि अगले एग्जाम में आप सभी के किस टॉपिक से प्रश्न पूछेगा। तो ये ना वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट आज की इस क्लास को। एंड आप सभी लास्ट में कमेंट बॉक्स में लिखिएगा कि आप सभी ने 25 क्वेश्चन में कितने क्वेश्चन को अटेंड कर पाए, ताकि आप सभी को अपने प्रिपरेशन का अंदाजा लग सके। तो स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को। आज की क्लास का अगर फर्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं स्टूडेंट, करा कि उकाई बांध निम्नलिखित में से किस नदी पर स्थित है। तो उकाई बांध के बात करें स्टूडेंट की किस नदी पर स्थित हो जाएगा, तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ताप्ती नदी पर हो जाता है। किस नदी पर हो जाता है? ताप्ती नदी। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट, आप सभी का यहाँ पर 2 नंबर प्रश्न पूछा गया है, हड़प्पा सभ्यता की अन्य शहरों की विपरीत धोलावीरा शहर को कितने भागों में विभाजित किया गया था? प्रत्येक भाग विशाल पत्थर की दीवारों से घिरा हुआ था। देखिए ये प्रश्न आप सभी के सिंधु सभ्यता से लिया गया, यानी कि जिसे हड़प्पा सभ्यता भी बोलते हैं, वही सिंधु सभ्यता जिसका खोज 1921 ईस्वी में दयाराम साहनी जी के द्वारा किया गया था। किसके द्वारा? दयाराम साहनी जी के द्वारा। एंड इसके सर्वेक्षण के बात करें तो सर कनिंघम के द्वारा इसका सर्वेक्षण किया गया था। ये 13 लाख वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ इसका क्षेत्र है। इसके अगर हम आकार के बात करें तो इसका आकार त्रिभुजाकार था। एंड बात कर लेते थोड़ा सा हड़प्पा सभ्यता में कि हड़प्पा सभ्यता के खुदाई करते समय आपसे मैं बता दूं कि आनागार, यहाँ पर आपसे बात करें श्रमिक आवास, उसके बाद बात करें आपसे कि RH37 कब्रिस्तान मिला था, कुम्हार का चाक मिला था, आप सभी के स्वास्तिक चिन्ह मिला था। तो यहाँ से सारे प्रश्न आप सभी के एग्जाम में डायरेक्टली ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के तौर पर पूछे जाते हैं। एंड हर बार और हर पाली की बात करें तो SSC GD exam में यहाँ से प्रश्न पूछा ही पूछा है, ठीक है ना। तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर सी, यानी कि इसे 3 भागों में बांटा गया था, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर सी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। स्टूडेंट आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस क्लास को आप लोग सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ स्टूडेंट इस चैनल को सब्सक्राइब कर साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि ऐसा हर एक मोस्ट इंपोर्टेंट क्लास आप तक सबसे जल्द पहुंचते रहे। क्योंकि एक लौता क्लास है जहां से कि आप सभी के लिए डेली बेहतर से बेहतरीन करने का प्रयास किया जाता है। बात करते हैं स्टूडेंट, अगला प्रश्न आप सभी का 3 नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि जैन धर्म के 24वें और अंतिम तीर्थकर वर्धमान महावीर का जन्म 6ठी शताब्दी ईसा पूर्व में कहाँ पर हुआ था। यानी कि यहाँ पर बात देखिए घुमा फिरा करके वही पूछा गया था कि जैन धर्म के 24वें तीर्थकर वर्धमान महावीर का जन्म कहाँ पर हुआ था, ठीक है ना। एंड यहाँ से आपसे के बहुत सारे प्रश्न भी देखने को मिल गए कि जैन धर्म के 24वें और अंतिम तीर्थकर कौन थे, वर्धमान थे, और इनका जन्म 6ठी शताब्दी में हुआ था। अब एक और प्रश्न बनता है कि कहाँ पर हुआ था, तो ये हुआ था आप सभी के बिहार में। ऑप्शन नंबर ए स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। ये कहाँ पर हुआ था, तो इनका जन्म जो था वो बिहार में हुआ था। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट आप सभी का 4 नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है, ध्यान दीजिएगा इस क्लास के ऊपर। एंड अगर आप सभी को क्लास अच्छा लग रहा है तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, क्योंकि आप सभी का प्यार हमारे साथ बना रहे, ठीक है। थोड़ा सा और हम लोग को ऊर्जा मिलता है जब आप लोग वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, तो ठीक है ना। बात करते हैं 4 नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि पंजाब में मनाया जाने वाला लोहड़ी त्यौहार प्रतिवर्ष किस महीने में मनाया जाता है। अगर आप सभी ने स्टूडेंट अगर SSC GD 2024 की अगर आप सभी ने अगर उसका सिलेबस देखा हो तो आप सभी को एक आइडियाज उसमें लगा होगा कि आप सभी के नृत्य से भी और त्यौहार से भी प्रश्न पूछे जाएंगे आने वाले 2024 के एग्जाम में। तो आप सभी के लिए ना ये वीडियो जो है ना इसमें सारे प्रश्नों का संग्रह लिया गया है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी है जो कि आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का जनवरी माह में मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, जनवरी माह में मनाया जाता है। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट आप सभी का यहाँ पर 5 नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस दिन को international day to end impunity for crime against journalist के रूप में मनाया जाता है। यानी कि ये दिवस कब मनाया जाता है, यहाँ पर किस दिन को मनाया जाता है। एंड आप सभी के आने वाले एग्जाम में दिन और थीम से भी एक प्रश्न आप सभी के पूछे ही जाएंगे, तो ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का 5 का ऑप्शन नंबर ए, यानी कि 2 नवंबर को मनाया जाता है। कितने को मनाया जाता है स्टूडेंट? तो आप सभी के 2 नवंबर को ये दिवस के रूप में मनाया जाता है। एंड अगले प्रश्न को और बात कर लेते हैं स्टूडेंट आप सभी का प्रश्न नंबर है 6 नंबर। देखिए यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंटों को तो लग रहा होगा कि यार ये तो क्लास बकवास चल रहा है, लेकिन यहाँ पर मैं आपसे बता दूं कि यहाँ पर सारे प्रश्न जो है वो आप सभी के लिए प्रीवियस ईयर लिए गए। एंड आप सभी को प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करने का जो बेनिफिट मिलता है, मैंने आप सभी को पहले बता चुके हैं कि देखिए जो बात किया जाए यहाँ पर कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करने का जो बेनिफिट होता है, आप सभी को ना एक आइडियाज लग पाता है कि आखिर यार भाई पिछले एग्जाम में कैसा कैसा प्रश्न पूछा था, ताकि उसी के अकॉर्डिंग भी आने वाले एग्जामिनर जो होंगे वो ऐसा ही प्रश्न बनाएगा आपके एग्जाम में। तो आप सभी को काफ़ी यहाँ पर नॉलेज मिलता है अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करते हैं तो, ठीक है ना। तो बात करते हैं 6 नंबर प्रश्न को कि एशियाई फुटबॉल कप 2019 की मेजबानी निम्नलिखित में से किस देश ने की थी? तो राइट आंसर मैं आपसे बता देता हूं कि संयुक्त अरब अमीरात हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। एंड यहाँ पर आपसे को एक गेस करना है, बात करने वाली क्या है यहाँ पर देखिए क्वेश्चन के साथ साथ हम लोग को वो बात जानना है कि आखिर प्रीवियस क्वेश्चन कहाँ से बना था, किस टॉपिक से लिया गया था। यहाँ पर मैंने यहाँ पर ध्यान देने लग बात है कि यहाँ पर देखिए ज़्यादातर आप सभी के ना खेल से, स्पोर्ट्स से रिलेटेड करेंट अफेयर्स आप सभी के एग्जाम में पूछे जाएंगे। मैं आप सभी को 100% गारंटी देता हूँ कि आप सभी के एग्जाम में स्पोर्ट्स से रिलेटेड काफ़ी करंट अफेयर्स पूछे जाएंगे। आप लोग यहाँ पर लिख लीजिएगा या स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर मैंने आप सभी ने देखा कि ये 2019 का प्रश्न है एंड ये जो प्रीवियस क्वेश्चन है ये 2019 का है। तो आप लोग देख पा रहे हैं कि 2021 वाले एग्जाम में 2019 का प्रश्न भी फुटबॉल से रिलेटेड पूछा गया, यानी कि स्पोर्ट्स से रिलेटेड आप सभी के प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है ना। तो आप लोग खास करके आप लोग स्पोर्ट्स वाले जीके पर ध्यान दीजिएगा तो आप सभी के लिए बेटर महसूस होगा। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट आप सभी का 7 नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा सर्व विजयनगर के मध्यकालीन हिंदू राज्य से संबंधित अपने खंडहरों के लिए प्रसिद्ध है और इसे विश्व विरासत स्थल घोषित किया गया है, ठीक है ना। तो यहाँ पर बात किया जा रहा है कि वो तो खंडहर था लेकिन उससे अभी जो है क्या विश्व विरासत स्थल घोषित किया गया है।
तो आप सभी का जो 7 का राइट आंसर हो जाएगा बी, यानी कि हम्पी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। यहाँ पर बिंदु न रख करके, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। एंड अगले प्रश्न को और बात करते स्टूडेंट आप सभी का 8 नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है, करे कि भारतीय दंड रहित की मौत सी दंड रहित की कौन सी धारा महिला की सहमति के बिना गर्भपात करने की अपराध से संबंधित है। कह रहे कि भारतीय दंड रहित की कौन सी धारा महिला की सहमति के बिना, महिला के बिना सहमति के गर्भपात करने पर अपराधी से संबंधित जो धारा हो जाता है एंड ऐसा कोई भी काम करता है तो उसके ऊपर कौन सा धारा लगाया जाएगा। तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का 313 धारा के अंदर वो अंदर चला जाएगा। एंड यहाँ पर दोस्तों मैं आपसे से बात कर लूँ कि आपसे की अगर हम बात करते हैं SSC GD का जो मोस्ट इंपॉर्टेंट जो टॉपिक होता है वो होता है संविधान अनुच्छेद, वहाँ से आप सभी के 1 से 2 प्रश्न 100% एंड हर बार एग्जामिनर 1 से 2 प्रश्न पूछता ही पूछता है, ठीक है ना। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का 9 नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि टेस्ट क्रिकेट में तीसरा शतक बनाने वाले पहले भारतीय बल्लेबाज निम्नलिखित में से कौन थे। ये भी प्रश्न आप सभी के 2021 वाले एग्जाम में पूछे गए, लेकिन आप लोग देख पा रहे हैं कि ये भी जो प्रश्न है आप सभी के स्पोर्ट्स का ही है। तो आप सभी ने गेस कर पाया कि स्पोर्ट्स वाले प्रश्न जो है वो आप सभी के एग्जाम में अत्यधिक पूछे जा रहे हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का क्वेश्चन नंबर 9 का वीरेंद्र सहवाग हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर सी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। एंड अगले प्रश्न को और बात करते स्टूडेंट आप सभी का 10 नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि अक्टूबर 2020 तक की आंकड़ों के अनुसार भारत सरकार ने अनाजों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य तय कर दिया है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाए क्वेश्चन नंबर 10 का ऑप्शन नंबर सी यानी कि 7 कर दिया गया है। अगले प्रश्न को और बात करते स्टूडेंट आप सभी का 11 नंबर प्रश्न पूछा गया है। एंड यहाँ पर यह प्रश्न कर रहा है कि सितंबर 2021 तक प्राप्त जानकारी के अनुसार एमेनुएल मैक्रा यहाँ पर रहेगा, ऐसे करके क्या रहेगा, मैक्रा किस देश के राष्ट्रपति हैं। तो 11 का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर सी यानी कि फ्रांस के हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे? फ्रांस के हो जाएंगे। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का क्वेश्चन नंबर 12 कि 13वीं और 14वीं शताब्दी के दौरान पंजाब में निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति प्रभुत्व था। तो बात करें 12 का तो हो जाएगा आप सभी का खोखर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा खोखर।
एंड अगले प्रश्न को और बात कर लेते हैं स्टूडेंट, आप सभी का 13 नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है। स्टूडेंट अगर आप सभी अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो आप सभी को अगर क्लास अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसा हर एक मोस्ट इंपोर्टेंट क्लास आप तक सबसे जल्द पहुंचते रहे, ठीक है ना। एंड 13 नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि जिस समय 1761 में पानीपत का तीसरा लड़ाई में अहमद शाह अब्दाली ने मराठों को हराया, उस समय दिल्ली का शासक कौन था? ये क्वेश्चन थोड़ा सा बहुत ही इजीली है, लेकिन इसको थोड़ा सा घुमा करके पूछा गया ताकि स्टूडेंट इसमें चक्रिया जाए, ठीक है ना। ये ऐसा भी पूछ सकता था कि पानीपत के तृतीय युद्ध के समय दिल्ली का शासक कौन था, ठीक है ना। तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का शाह आलम द्वितीय था। ऑप्शन नंबर सी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का 14 नंबर प्रश्न है कि मंगल पांडे सिपाही थे। तो मंगल पांडे के बात करें कि सिपाही थे तो ये हो जाएंगे 34वां बंगाल मूल्य निवासी शिशु, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 14 का। एंड अगले प्रश्न को और बात कर लेते हैं स्टूडेंट, आप सभी का 15 नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि पानीपत की दूसरी लड़ाई किसके बीच लड़ी गई थी? तो पानीपत की दूसरी लड़ाई की अगर हम बात करते हैं स्टूडेंट की किसके बीच लड़ी गई थी, तो दूसरी लड़ाई जो लड़ा गया था पानीपत की 15 का हो जाएगा अकबर और हेमू के बीच किया गया था। एंड वहीं पर बात करते पानीपत की पहली लड़ाई जो कि 1526 ईस्वी में बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच लड़ा गया था 21 अप्रैल 1526, जिसमें इब्राहिम लोदी की हार हुई थी एंड बाबर विजय प्राप्त किया था, ठीक है ना। अगले प्रश्न को और बात कर लेते हैं स्टूडेंट, आप सभी का 16 नंबर प्रश्न है कि विश्व की सबसे ऊंची चोटी एवरेस्ट किस देश में स्थित है? तो विश्व की सबसे ऊंची चोटी एवरेस्ट की बात करें तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का Nepal, option number C. And यहाँ पर आप सभी को कमेंट बॉक्स में जवाब देना है कि जो है एवरेस्ट की जो ऊंचाई है वो कितनी हो जाएगी। अगले प्रश्न को और बात कर लेते हैं स्टूडेंट, आप सभी का यहाँ पर एंड 17 नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि भारत के संविधान की संसदीय सरकार की अवधारणा ग्रहित की गई थी। तो ये कहाँ से ग्रहित की गई थी, यानी ग्रहण किया गया था। ऐसे तमाम रूल्स हैं जो कि हम लोग अलग अलग कंट्री से लिया हुआ है, ठीक है ना। तो राइट आंसर हो जाएगा आपसे कि ये ब्रिटेन से लिया गया। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, ये ब्रिटेन से लिया गया है। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट, आप सभी का प्रश्न नंबर 18 नंबर कि सचिन तेंदुलकर को भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। तो सचिन तेंदुलकर की बात करें कि सचिन तेंदुलकर को जो है भारत रत्न से कब सम्मानित किया गया था? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का 2014 में इसे सम्मानित किया गया था। ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा 2014। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का 19 नंबर प्रश्न की कथकली एक शास्त्रीय नृत्य नाटक है। तो कथकली की अगर दोस्तों हम बात करते हैं तो ये केरल का हो जाता है। यहाँ पर जो कथकली हो जाता है आप सभी के नृत्य, एंड मैंने आप सभी को पहले ही बताया कि आप सभी के नृत्य से भी 1 से 2 प्रश्न एग्जाम में 100% देखने को मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है ना। तो बात करते हैं गुजरात का, तो गुजरात का हो जाता है आप सभी के गरबा। एंड बात करते हैं आप सभी के हरियाणा का, तो आप सभी कमेंट बॉक्स में बताना है कि हरियाणा का शास्त्रीय नृत्य क्या होता है। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का 20 नंबर प्रश्न है कि इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियम स्थित है। तो इंदिरा गांधी की बात करें स्टेडियम कहाँ पर स्थित है, तो ये हो जाएगा आप सभी का नई दिल्ली। ऑप्शन नंबर सी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं 21 नंबर पूछा जा रहा है कि किसने अकबर को जिल ए इलाही एवं फर्क ए इंदी कहा था? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का Abul Fazal, option number A. अगला प्रश्न आप सभी का 22 नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि भारत में चार बाग शैली का प्रथम मकबरा है। तो 22 का जो राइट आंसर हो जाएगा स्टूडेंट आप सभी का ऑप्शन नंबर हो जाएगा 22 का ऑप्शन नंबर सी, यानी कि सॉरी ए, यानी कि हुमायूं का मकबरा। वही हुमायूं है दोस्तों जिसका पिता का नाम बाबर, एंड बाबर के पिता के नाम का बात करें तो मिर्जापुर, उनका नाम जो था मिर्जापुर के मुखिया थे एंड उनका नाम था अफगान, ठीक है, सॉरी। एंड बात करें इसके हुमायूं के जो पिता का नाम था क्या था, बाबर था। एंड वही बाबर है जो कि भारत पर 5 बार आक्रमण किया था। एंड इसने 4 युद्ध ऐसा लड़ा जिसमें कि ये खुद से विजय प्राप्त किया है। उस चारों युद्ध की बात करें तो पानीपत का प्रथम, आपसी बात करें खानवा, चंदेरी और घाघरा का युद्ध जो था वो बाबर के द्वारा ही लड़ा गया था, ठीक है ना। एंड यहाँ पर बात कर लेते हैं जो आप सभी के यहाँ पर थोड़ा सा काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि आप सभी के यहाँ से आप सभी के हर बार एग्जाम में प्रश्न देखने को मिल ही जाता है। तो थोड़ा सा आप लोग इस इंपॉर्टेंट पॉइंट पर ध्यान दीजिएगा कि अगर हम पानीपत के अगर प्रथम युद्ध की बात करते हैं तो 1526 ईस्वी में, एंड यहाँ पर बात कर लेते हैं कि 1526 ईस्वी में इब्राहिम लोदी एवं बाबर के बीच लड़ा गया था, जिसमें कि आपका बाबर जो था वो विजय प्राप्त किया था। वहीं पर बात कर लेते हैं आप सभी के खानवा का युद्ध जो था वो 1527 ईस्वी में लड़ा गया था। एंड चंदेरी का युद्ध हुआ और उसके बाद बात करें घाघरा का युद्ध हुआ।
ठीक है ना। तो अगले प्रश्न को और बात करते हैं। आप सभी का प्रश्न नंबर है 23 नंबर कि हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक मान्यता प्राप्त काल कौन सा है। तो हड़प्पा सभ्यता के बारे में मैंने तो आप सभी को इम्पोर्टेंट बात बता ही दिया, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा आप सभी का 2500 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व, ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। एंड अगला प्रश्न आप सभी का 24 नंबर है कि हड़प्पा सभ्यता के निवासी थे, यानी कि वहाँ के जो निवासी थे वो कैसे थे, तो वो दोस्तों ना वो शहरी थे, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। देखिए यहाँ पर एक बात आता है खाना बदोश, यानी खाना बदोश आखिर किसे कहते हैं। देखिए जो पहले के आदि मानव जो हुआ करते थे, आदि मानव की बात करते हैं, जैसे देखिए आप सभी के जो इतिहास है वो तीन भागों में बांटा गया है, प्राग ऐतिहासिक काल, आदि ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल। उसमें जो पूरा पाषाण काल जो आता है ना, उसी समय जो था वो आदि मानव थे, आदि मानव उसी समय थे और वो क्या करते थे, सिर्फ पूरा पाषाण काल में बात करें तो उस समय आदि मानव खाना बदोश थे, सिर्फ खाने और पीने का मतलब रखते थे। उनका ये नहीं था कि अपने बेटी अपने पतों के लिए कुछ भी एनीथिंग करना है, घर बनाना है, उन लोग का ऐसा कुछ भी मानना नहीं था। वो लोग खाना बदोश थे, यानी कि सिर्फ खाना खाना के लिए जानते थे कि मार करके खाना खाना है, ठीक है ना। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट आप सभी का 25 नंबर प्रश्न है कि पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था। तो पानीपत के प्रथम युद्ध कब हुआ था, आप सभी के इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में देना है। एंड देखते हैं कितने स्टूडेंट इस क्वेश्चन का राइट आंसर दे पाते हैं। तो I hope student अगर आप सभी को इस क्लास का अगर अच्छा लगे तो आप सभी इस वीडियो को लाइक कर चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। एंड आप सभी को अब बताना है कि आप सभी ने 25 क्वेश्चन में कितने क्वेश्चन को रियल में अटेंड कर पाए हैं एंड ये खुद से लगा पाए, तो आप सभी इस आंसर का जो आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में student, thanks for watching my video.